कानपूर में बीती 25 अक्टूबर से आई आई टी के आसपास दहशत का कारण बना तेंदुआ अब तक वन विबाक की पकड़ से दूर है बता दे की तेंदुआ राशी शरकरा संस्थान यानि के NSI में भी देखा गया था जिससे वहाँ पर तहशत का महौल बना हुआ है बता दे की बिती शाम को NSI के गल्स हॉस्टल के बाहर तेंदुए को घूंटआ हुआ देखा गया था जिससे संस्थान में हरकंप मचा हुआ है इतना ही नहीं होस्टल की छात्राओं में दहशत का महौल भी है वहीं आसपास के गाव और घरों में रह रहे हैं लोगों में काफी ज़्यादा दहशत है जिसके चलते लोग अंदेरा होने के बाद घर से नहीं निकलते हैं आपको पता दे कि राश्ट्री शरकरा संस्थान में तेंदुए के पैर के निशान मिले थे जिसके बाद वहाँ पर CCTV कैमरे लगाए गए थे जिसमें तेंदुआ संस्थान परिसर में घुमते हुए कैद हुआ था वहीं वन विबाग को एक जंगली सुर का कंकाल भी मिला है वन विबाग का मानना है कि तेंदुए नहीं उसका शिकार किया है जिसके बाद से वन विबाग की एक टीम लगातार IIT कैमपस में गश्ट कर रही है वहीं दूसरी टीम NSA में भी गश्ट कर रही है लगातार संस्थान के पीछे जंगल की जैसी भी मशीन से सफाई हो रही है आप निकल तो क्या डर लगता है को दैसर का भूल है तो साम के बार तो डर लगते हैं आपको क्या आपको आसपा तहीं दिखा और वाल सबने देखा है और नाक्टर स्वहन के घर के सामने जो यहां के अधिकारी है वो उनकी दोड़ा पुष्टी करी गई कि लगातार जंगली जानवर उनको खा रहा है वहां पुष्टी की गई है कल बन विभाग की टीम ने भी यह पुष्टी की है तो आप क्या चाथ जल पकड को एंद और यहां फिद्वी चलाते हैं और यहां पर थे लोगर हैं खर्टीके मतलब कि दूधिना अंदर है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें